हाई गाईज वेल्गम बेक टो मारी चैनल मैं हूँ सुगम और मेरी चैनल पर फिर से एक बर आपका स्वागत है तो आप में से बहुत से लोग बहुत दिनों से रिक्वैस कर रहे हैं कि सुगम हमें ऐसा कुछ बताये जो हम लंच में खाएं खासकर ओफिस गोईंग, हॉस्ट खाना चाहते हैं क्योंकि स्कूल, कॉलेज या फिर जो हॉस्टल वाले होते हैं उनके पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो कुछ बनाया तो आज मैं आपको एक ऐसा लंच बता रहे हूं जो दो से कम टाइम में रेडी होगा और एक्स्ट्रीम वेट लॉस होगा उसमें मैं आप लोगों को बताया हुआ है कि वो वेट बहुत अच्छा लॉस करता है तो इन सारी चीजों के साथ मैं भी अपना लंच करती हूं और आप लोगों को भी बताऊंगी कि यह लंच मात्र 2 सेकंड में कैसे रेडी हो जाता है इस के आप उनआ हुआ है मेरे पास इतना फ्सक्राइब होता है मैं एक जोईन कामनी में नहीं है मेरे गते हों मुझे थाम Figlles चीजों वर एक के बताव ही उपकांश किसे अपने चेजह से नहीं को भी तैम लॉक्ता यहाया है क्लें जाड़ते हुए बंसक्रेदु कून अपना टाइम नहीं होता है कि मैं किचन में अलग से जाओं और आधा घंटा और 45 नट एक घंटा से अपनी डाइट को बनाने के लिए दूँ तो मैंने भी कुछ ऐसा खोश निकाला कि मात्र एक-दो सेकेंड में मैं ऐपना पटाक से उठ्टू यूट्यूब के काम से और एक-दो सेकेंड में बना के जिस्ट खाके पर आके काम करने बैट जाओं तो मैंने भी ऐसा कुछ जून निखाला है और आप लोगों के साथ भी इसलिए में यह चीज आज बताने आई हूँ तो फटा फट से वीडियो के तरब पढ़ते हैं लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने भी मेरे न्यू चानल को सब्सक्राइब नहीं किया उस पे मैं बहुत अच्छा सा वीडियो डालूंगी या डालने वाली हूँ I think वो पढ़ भी गया होगा कल मैंने उसे डाल भी दिया होगा कि किस तरह से जो लोग घर में चूहों से परिशान है मैं बहुत परिशान हूँ मैंने आप लोग के साथ शेयर ने किया एक ऐसी चीज ले ली थी जिसमें कि बहुत महंगी लेकिन मैं बोलूंगी कि बिल्कुल भी मतलब की चीज नहीं थी बहुत ही चल्दे प्रफर आप लोग के साथ शेयर करूंगी तो वो उसमें चूहे जा रहे थे किचन में चूहों की तो यह चीज जो मैं आप लोगों को बताऊंगी वो एक इस्प्रे है जिसके थूहे मरेंगे नहीं मतलब मैं अभी उन लोगों में विश्वास करती हूं जो चूहे मारने नहीं कुछ नहीं बस जस्ट लाइक कि आप चूहों को भगा दीजे प बारे में पताग चला है मैं आप लोगों के साथ भी मैंने औरों को बताया और मैंने सुचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी इस चीज को शेयर करूं तो वह चीज उस चैनल पर अल्रड़ी अप्लोड हो चुकी है तो एक बड़ चक आउट कर जरूर करिएगा तो चलिए इस चैनल के वीडियो पर आते हो और फटा फट चलते हैं वीडियो की तरह जैसे कि मुझे बहुत सो लोग जाना चाहते हैं कि मैं लंच में क्या प्रफर करती हूं तो जी हां माई मिलक शेक में प्रफर करती हूं जब भी मुझे लगता है मेरा वेट गें हो रहा है मुझे आप खाना चाहिए मुझे हाई प्रोटीन लेना चाहिए विद ग्रीन कॉफी इस्ट्रेक्ट मैं इस प्रफर करती हूं जो कि आपको कहीं भी नहीं मिलेगा लोग आप से हाई फाइबर हाई प्रोटीन है और बहुत सारी गुटन फ्री है साथी साथ चोकलेट फ्रेवर में मुझे सबसे अच्छी बात लगिए सारी चीजे इसमें मैंशन है इसके इस्ट्रेक्ट आपको बहुत अट्रेक्ट करेंगे इसके मिल्क पाउडर है नेच्रल सुटनर है प्रोटीन है संफ्लावर है फ्लैक्सी डॉयल है और फ्रेग्रिन एक्स्ट्रेक्ट है मेथी की दान आपको एक चीज और इस्ट्रेक्ट करेगी इसके साथ मिलने वाला शेकर यानि आपको कुछ भी और नहीं करना है या कोई भी ग्लास नहीं लेना है अल्रेड़ी पर हाँ इस समय कफी छूट पर अबलेबल है लिंक मैं नीचे देदूंगी चके चकाउट करिएगा तो इस परहा से आपको इस शेकर मिलता है तो आप इसमें पीस सकते हैं तो इस शेकर भी मुझे कपी आट्रैक किया तो शेकर की बात तो छली है अलग है लेकिन प्रोडेक्ट और एक्रोडेट मुझे पहले भी बेनेफिट दे चुका है पहले भी मैं इसे वीडियो कर चुकी हूं और अगेन आज इसलिए हम ही वीडियो करी शुकी हूं दिणे भी कों भी अब से लो अब बहुत थकार के आए रहे हैं उसे फिर में है उसे प्रवाइब कर दोषब एक पार में साथ है रहे हाना है पने पाणी को तो ना है है जो कुछ रखा होता है जो मैदे वाली शीडमा खा लेते हैं इस पार हमें बहुत ज़्यदा ग्लिडी फील होती है कि हमने क्यूं कहा तो इस चीज की साथ ऐसा नही हैas जस्त है एक सेकंड बनके सो जाता है तो चलहे मैं दिखाती हूं की आप को इसे कैसे बनाना है बनानी refrain को पोई भी प्राउसस नहीlik आपको लेना है तो आपको jais PANY लेना है मैं PANY में परिफर करती हूँ आप चाहे तो SKIM MILK में परिफर कर सकते हैं सारे मिसारमन देवे 200 ml दूत के साथ जो SKIM MILK होता है कुर के साथ आप इसे ले सकते हैं मैं पानी में लेती हूँ भर के लेती हूँ जी हु किहती अएट बहुत टेस्टी लगता है नेचुरल स् чит Гuill j अभी जर इस देनी में ऐलना वन सबी अपना तो ये सारा याप्षिम जाने जाने वाले हैं जो लोग बोलते हैं कि जीम जाते हैं पोटीन ले सकते हैं जो लोग वेट लोग लॉस करना चाते हैं विच जिम जाते हुए वो ले सकते हैं वेट कहीं से गेन नहीं होने माला है आपका तो ये शेकर आपका बनकर रटी है जहां भी टेबल पर बैठी है काम करते हुए लैपटॉप पे ओफिस में इवन जो कॉलेज गर्ल है उनके लिए भी यह है और होस्टल वालों के लिए बेस्ट है कि वो लोग खुछ बनाना नहीं चाते हैं विदाउट गैस उनके पास गैस महीं होती तो वो मुस्से बहुत ब में दे दिया है और सबसे अच्छी बात है इसलिए भी मैं वो रही हो जल्दी करी काफी सस्ता हो गया है आपका लंच बनके रेडी हो जाएगा और फटा-फट से पीजे और काम में लजाएए फुल ऑफ एनरजेटिक है भूप नहीं लगेगी जिनको भी चॉकलेट खाना मतलब भर भर के आपको लगेगा कि मैंने थीन चार चॉकलेट खाई हुई है इतना टेस्टी फ्लेवर है शुगर की बिल्कुल बिजरोत नहीं पढ़ेगी क्योंकि इसमें नच नश स्वीटनर अल्रेडी पढ़ा हुए मेरे कहन ऐसे एक बार जरूर ट्राई करिएगा और आपको एक हफ्ते से एक हफ्ते में दिखने लगेगा बोडी पर मैं इसे प्रफर करती हूँ और आप लोगों को भी बोलती हूँ कि एक बार जरूर प्रफर करिएगा तो मिलती हूँ बहुत ही चल्दी एक नए वीडियो के साथ और लिंक मैंने अल्रेडी डिस्क्रिप्श झाल झाल